Hello everyone, welcome to our YouTube channel. आज है 25 अप्रैल 2021, एक नई दिन के करंट अफेयर्स की शुरुआत करेंगे। चलिए शुरुआत करते हैं आज के आपके पहले क्वेश्चन के साथ। वैश्विक ऊर्जा रूपांतरण सूचकांक यानी कि वर्ल्ड एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स 2021 में कौन सा देश शीर्ष पे रहा? ये रहा है option number D Sweden. Option number आपका यहाँ पर डी करेक्ट होगा। वैश्विक ऊर्जा रूपांतरण सूचकांक, यह सूचकांक किसी भी देश में ऊर्जा सुरक्षा, पर्यावरणीय स्थिरता और देशों की ऊर्जा प्रणालियों पर वर्तमान स्थिति क्या है, इनके आधार पर यह सूच यह सूचकांक जारी करता है। इसमें टॉप तीन कंट्री हैं स्वीडन, नॉर्वे और डेनमार्क। इसमें भारत की जो रैंकिंग है वो है 115 देशों की सूची, जिसमें यहाँ पर 87वें नंबर पे रहा है इंडिया। इसको जारी करता है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम। स्वीडन की बात करें, स्वीडन यूरोप महाद्वीप में स्थित है, राजधानी है स्टॉकहोम और करेंसी है स्वीडन क्रोन। प्रधानमंत्री हैं स्टीफन लोफवेन और स्वीडन की संसद का नाम है रिक्सडॉग। अगला क्वेश्चन है, National Association of Software and Service यानी कि नेस्कॉन कंपनी की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? ये बने हैं option number A Rekha Menon. Option number A आपका करेक्ट होगा। रेखा मेनन बनी है National Association of Software and Service company की पहली महिला अध्यक्ष। भारतीय सूचना प्रौद्योगिकी और बिजनेस प्रोसेसर आउटस्टैंडिंग कंपनी का एक ट्रेड एसोसिएशन है, जिसकी स्थापना 1 मार्च 1988 को हुई थी। मुख्यालय नई दिल्ली में है, अध्यक्ष रेखा मेनन है। संयुक्त राष्ट्र अंग्रेजी भाषा दिवस और संयुक्त राष्ट्र स्पेनिश भाषा दिवस कब मनाया गया? ये मनाया गया है 23 अप्रैल को। गाइज अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज वीडियो को लाइक करें और वीडियो को शेयर जरूर कीजिए ताकि एक मोटिवेशन बना रहे। संयुक्त राष्ट्र अंग्रेजी भाषा दिवस और संयुक्त राष्ट्र स्पेनिश भाषा दिवस प्रतिवर्ष 23 अप्रैल को मनाया जाता है। अंग्रेजी भाषा दिवस जो है ये 23 अप्रैल को विलियम शेक्सपियर, जो अंग्रेजी के कवि, नाटककार और अभिनेताओं के मृत्यु और जन्मदिन की तिथि दोनों को चिन्हित करने के लिए चुना गया है। स्पेनिश भाषा दिवस जो है स्पेनिश भाषा के लिए इस दिन को चुना गया है क्योंकि इस दिन स्पेन में हिस्पोनिक दिवस यानी कि हिस्पोनिक डे के रूप में मनाया जाता है, जिसका अर्थ होता है स्पेनिश भाषा दुनिया, भाषी दुनिया।
यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन, जिसकी पहले महासचिव जो हैं ये है ट्रिग्वी ली और संयुक्त राष्ट्र संघ यानी कि यूएनओ के वर्तमान महासचिव हैं एंटोनियो गुटेरेस, पुर्तगाल से आते हैं। अंतर्राष्ट्रीय संघ जो है इसकी स्थापना 24 अक्टूबर 1945 को हुई थी और इसके हेडक्वार्टर्स न्यूयॉर्क में स्थित है। संयुक्त राष्ट्र संघ जो है इसके सदस्य जो है वो है भारत बना था 1945 में। संयुक्त राष्ट्र संघ के वर्तमान में सदस्य देश 193 एक में है और 193वां जो कंट्री है वो है सूडान। संयुक्त राष्ट्र संघ में हिंदी में भाषा, भाषण देने वाले पहले भारतीय अटल बिहारी वाजपेयी थे। संयुक्त राष्ट्र दिवस हर साल 24 अक्टूबर को मनाया जाता है क्योंकि 24 अक्टूबर 1945 की इसकी स्थापना हुई थी। यूएस एसोसिएट अटॉर्नी जनरल बनने वाली पहली भारतीय महिला कौन, अमेरिकी कौन बनी है? तो ये बनी है Vanita Gupta. Option number D आपका करेक्ट है यहाँ पर। और अमेरिका की राजधानी है वॉशिंगटन डीसी, करेंसी है अमेरिकन डॉलर, राष्ट्रपति हैं जो बाइडन जो कि फोर्टी सिक्सवें राष्ट्रपति हैं। राष्ट्र उपराष्ट्रपति हैं कमला हैरिस। अमेरिका की स्पेस एजेंसी का नाम है नासा और इसके हेडक्वार्टर भी कहां पर है? वॉशिंगटन डीसी में। और वॉशिंगटन डीसी जो है ये पोटोमैक रिवर के किनारे पर स्थित है। कौन सी पार्टी चुनावी बॉन्ड दाता का नाम घोषित करने वाली पहली भारतीय पार्टी बन गई है? ये बन गई है झार झारखंड मुक्ति मोर्चा पार्टी। चुनावी बॉन्ड, चुनावी बॉन्ड से मतलब एक ऐसे बॉन्ड से होता है जिसके ऊपर एक करेंसी नोट के तहत उसकी वैल्यू या फिर मूल्य लिखा होता है। यह बॉन्ड व्यक्तियों, संस्थानों और संगठनों द्वारा राजनीतिक दलों के पैसा दान करने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। झारखंड मुक्ति मोर्चा पार्टी वह पार्टी, पहली पार्टी बन गई है जिसने चुनावी बॉन्ड के जरिए दान देने वाली पहली नामों की घोषणा की है। मुक्ति मोर्चा पार्टी के धन योगदान संबंधी रिपोर्ट के अनुसार पार्टी को 2019-20 के लिए एक करोड़ रुपए चंदे की घोषणा की गई है। सत्ताधारी दल को यह दान एल्यूमिनियम और तांबा निर्माता कंपनी जिसका नाम है हिंडाल्को, इन्होंने यहां पर दिया है। झारखंड जिसकी स्थापना 15 नवंबर 2000 को हुई थी, इसकी राजधानी है रांची। हेमंत सोरेन है मुख्यमंत्री और गवर्नर हैं द्रौपदी मुर्मू। रवि रंजन जो है ये है मुख्य न्यायाधीश। पांच पड़ोसी राज्य भी हैं, बिहार, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा और छत्तीसगढ़। लोकसभा की सीटें चौदह हैं, राज्यसभा की सीटें छह हैं और विधानसभा की है 81। कर्क रेखा झारखंड से भी होकर गुजरती है। इसके अलावा सात और ऐसे स्टेट हैं जैसे कि गुजरात है, राजस्थान, एमपी, झारखंड, छत्तीसगढ़, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम भी है।
भारत की कोयला राजधानी किसे कहा जाता है? झारखंड, जो कि धनबाद जो है झारखंड के अंदर वहां पर। और भारत का कौन सा शहर स्टील सिटी कहा जाता है? यह है जमशेदपुर, जो कि झारखंड में स्थित है। झारखंड के प्रमुख हवाई अड्डे बिरसा मुंडा हवाई अड्डा रांची में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, नासा के परसेवरेंस रोवर ने हाल ही में मंगल ग्रह पर ऑक्सीजन का निर्माण किया। नासा किस देश की स्पेस एजेंसी है? मैंने अभी आपको बताया था अमेरिका की है और वॉशिंगटन डीसी जो है वहां पर इसके हेडक्वार्टर्स देखने को मिलेंगे, जो कि पोटोमैक रिवर के किनारे पर स्थित है। नासा के पेरसेवरेंस रोवर, इन्होंने हाल ही में कार्बन डाइऑक्साइड को ऑक्सीजन में परिवर्तित किया। यह पहली बार है जब किसी अन्य ग्रह में यह कार्य किया गया है। नासा यानी कि national aeronautical and space administration, जिसकी स्थापना 29 जुलाई उन्नीस सौ अट्ठावन में हुई थी। मुख्यालय वॉशिंगटन डीसी में है। अध्यक्ष है जिम ब्रिडेस्टाइन और मोटो है for the benefit of all. हाल ही में ग्लोबल एनर्जी रिव्यू, ये रिपोर्ट अभी आई है। ये रिपोर्ट जारी किसने की है? तो ये रिपोर्ट जारी की है ऑप्शन नंबर सी, अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी यानी कि आईईए के द्वारा। इस रिपोर्ट के अनुसार भारत में कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन 2019 में दर्ज किए गए स्तरों की तुलना में 1.4 परसेंट अधिक है। भारत के नवीनीकरण स्रोतों से बिजली उत्पादन में वृद्धि की तुलना में कोयले से चलने वाली बिजली का उत्पादन तीन गुना अधिक है और भारत कोयले की मांग 9 परसेंट बढ़ने की उम्मीद है। दुनिया भर में कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन 2021 तक 5 बिलियन टन होगा। चीन 2021 में 80 प्रतिशत अधिक कोयले की मांग का नेतृत्व करेगा और नवीनीकरण ऊर्जा 30 परसेंट बिजली प्रदान करेगी। इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी, जिसकी स्थापना 1974 में है, मुख्यालय पेरिस में है। फतेही बिरोल जो है यह है अध्यक्ष और सदस्य देश है 30। वैश्विक जलवायु शिखर सम्मेलन भारत की तरह से अध्यक्षता कौन करेगा? ये करेंगे नरेंद्र मोदी जी। इस शिखर सम्मेलन में लगभग 40 अन्य वैश्विक नेताओं ने भाग लेंगे और इसका उद्देश्य यहां पर क्या होगा? अपनी सहयोग, आपसी तालमेल और बढ़ावा देना और वायुमंडल जलवायु से जुड़े मुद्दों पर चर्चा करना है। इसकी थीम इस बार रखी गई है वर्ष 2030 के लिए हमारी सामूहिक तेज दौड़। अगला क्वेश्चन है, विभिन्न देशों में धार्मिक स्वतंत्रता की स्थिति को दर्शाने वाली अंतर्राष्ट्रीय धार्मिक स्वतंत्रता रिपोर्ट 2021 को किसने जारी किया है? ये जारी किया है अंतर्राष्ट्रीय धार्मिक स्वतंत्रता पर अमेरिकी आयोग। इस रिपोर्ट में कहा गया है कि भारत में धार्मिक आजादी की स्थिति चिंताजनक है। अमेरिका में बाइडेन प्रशासन से मांग की गई है कि वे भारत के सहित चार देशों को धार्मिक आजादी के मामले में कंट्री ऑफ पार्टिकुलर कंसर्न यानी कि चिंताजनक हालात वाले देशों की लिस्ट में रखें। भारत के अलावा अमेरिका, कश्मीर ने जो कमीशन ने जिन तीन देशों के लिए यहाँ पर लिस्ट शामिल करने की जो सिफारिश की है वो है रूस, इसके अलावा रशिया और वियतनाम। मैं आपको बता दूं इसके अंदर चाइना शामिल नहीं है, बाकी क्योंकि जो बाइडन है ना वो ऑलरेडी डर चुके हैं चाइना से, क्योंकि चाइना जो है यहाँ पर, चाइना जो है यहाँ पर वो काफी बड़ा यहाँ पर विरोधी है इस्लामिक जो यहाँ पर धर्म है उसकी रिगार्डिंग। लेकिन चाहे वो इस्लामिक कंट्री हो चाहे वो कोई और कंट्री हो, ठीक है, या फिर खुद अमेरिका ही क्यों ना हो, चाइना का जो सामना है वो नहीं कर पा रहे हैं। चाइना का सामना जो है सिर्फ और सिर्फ भारत कर सकता है, ये बात हर कोई जाने अब लग गया है। अगला क्वेश्चन है और आज का हमारा आखिरी क्वेश्चन है, लेजेन अल हतलोल इसको शीर्ष यूरोपियन अधिकार पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। यह किस देश के हैं? तो ये है सऊदी अरब के। देखो लेजोन अल हतलोल जो है ये यहाँ पर चुने गए हैं इसके लिए। अच्छा, आज का जो आपका टेस्ट का क्वेश्चन है वो है जगन्ना विद्या दीवेना योजना को किस राज्य की सरकार ने शुरू किया है? आपको ये कमेंट सेक्शन में बताना है, कितने लोग बता पाते हैं। और प्लीज इस वीडियो को हम 500 लाइक का टारगेट रखते हैं, ठीक है। और अपना इसका आंसर जो है कमेंट सेक्शन में देना मत भूलिएगा। आपको ए, बी, सी और डी ये सिर्फ चार ऑप्शंस में आपको यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है वो देना है। तो प्लीज अपना कमेंट में यहाँ पर आंसर जरूर दीजिएगा। Thank you everyone.